आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साथ ऐसे असरदार सरीकों के बारे में जिससे अगर आपके बच्चे ने अब तक बोलना नहीं शुरू किया है उसको speech delay की problem है वो बोल तो रहा है बट उसका pronunciation नहीं अच्छा है या उसका उचारण नहीं सही बन रहा है वो जो भी ब करने से पहले मेरी आपके रिक्वेस्ट है कि प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करिये और अगर पसंद आए तो आपको क्या करना है लाइक करना है तो आए ये वीडियो को शुरू करते हैं जल्दी बात करने का जो पहला तरीका है वो है कि पच्चों को इशारे को इग्नोर क कभी-कभी हमारे बच्चे हम से कुछ भी मानगते हैं इसारा करके आपको पानी मांगता है तो आपको कई बार उसका नाम ले अगर आप ऊmbolic कि बाट इस B Daar Fatta आप उन्हें दूसरा तरीका है कि घर ठीकि ऑन देक्व बनाना कई íamosसे अगर सब्सक्राइज प्सकेव चाहीं करने थैड़ा रहे है और कुछ भी कर रहे हैं तो उसमें बोलेंगे तो उसको बहुत सारे words मिलेंगे बहुत सारे WCAP मिलेंगे बोलने के लिए तभी जब उसको ने words आेंगे तभी वह अपनी बात को बोल पाएगा और उसकी जो learning कट्णा देख रहे हो वाओ इसने क्या पहना है यह क्या कर रहा है यह सिंपल वर्ड बोले तो आप उसको सेंटेंस पेंवेखर बहुत सुन्दर है तो जब बच्चा पूरा-पूरा सेंटेंस तो धीरे से पड़ेगी और वह जीरे से बोलना सेख जाएगा चौथा तरीका है कि बच्चे की तोतली बोली हम सबको अच्छी लगती है और कभी-कभी प्यार में या लाण में हम भी उससे बोलने लग जाते हैं वैसे ही तो यह बहुत गलत करते हैं अगर बच्चा कुछ भी गलत बोल रहा है तो हमें उसको वही टोक कर उस वर्ड को सही बोलना है ना कि वैसे ही बोलने लगना है क्योंकि कोई जरूरी नहीं है कि बच्चा बड़ा हो तो उसमें वह चीज हो जाया वह वर्ड सही हो जाये कभी-कभी बच्चे में वही आदत रह जाती है तो उसको टौकर हमें सही Państ・езж जिससे कि बच्चे का जो प्रणुशेशन है या जो उचारण है वो एकदम प्लियर पांचना तरीका है बच्चे से हमें जब भी बाग करनी है तो हमें अपनी जो वाइस है उसको तेज रखना है लेकिन जो बोलने की स्पीड है वो धीरे रखनी है यानि कि आवाज हमें माइंड होगा वो क्याप्चर करेगा तभी उसके माइंड में वो सारी बाते बैठेंगी तो हमें बोलते समय क्या धान रखना है हमें एक खुब बात करनी है दूसरा हमें अपनी आवाज तेज रखनी है लेकिन बोलने की स्पीड को धीमा रखना है जिससे की बच्च्या के जो माइंड है वो सारे वर्ट उसमें कैप्चर हो और वो अच्छे से और जल्दी बोलने लग जाए थाटा तरीका कभी-कभी बच्चा हमसे कुछ पूछता है या कोई भी उसकी क्यूरिसिटी है और हम उसको अवाइड कर देते हैं जैसे हम किसी का में बिजी है तो बोलते बहुत बड़ी गलती होती है अगर आपके पास उसमें टाइम नहीं है तो आप बाद में उसकी क्यूरिसिटी को जरूर शांत करिए क्योंकि आप बोलते हो बचा बाती नहीं करता है और जब उसके मन में कोई बात होती है या कुछ पूछना चाता है तभी वो आपसे पूछना चाता है उसका जवाब जरूर दीजिए जिसे बच्चे में इंट्रेस्ट आए और बार बार आपसे बोलने के लिए आए और बोलना भी सीखें साथवा पॉइंट है कि बच्चे को राइम और सौंग जरूर सुन जाएंगे बच्चे को ऐसा नहीं लगना चाहिए आप इसको कुछ सिखा रहे हो या कुछ पढ़ा रहे हो बल्कि इसको ऐसे लगना चाहिए कि आप उसको बात करे हो जैसे आप उसको दिखाते हो तो अब आप आपने बच्चों से इशारों में नहीं बोलना है उनसे खूब बात करनी है, बोल-बोल कर खेलना है, उनसे गलत नहीं बोलना है, जो भी गलत बोलना है, उसको आपको सही करके बोलना है, घर में आपको बोलने का महाल रखना है, बच्चे को राइम सुनानी है, पोर्म सुनानी है, और जो भी उनकी क्योरिसिटी है, उनको शान तो यह कुछ ऐसे 7 tips थे कि अगर आप इसको follow करते हो तो बच्चा आपका जल्दी बोलना सीख जाएगा साब बोलना सीख जाएगा और अगर वो गलत बोल रहा है तो वो भी उतमे clarity आ जाएगी कैसा लगा आपको वीडियो जरूर बताना कमेंट सेक्शन में जरूर बताना और लाइक और शेयर जरूर करिएगा